नमस्कार दोस्तों मैं आपका दोस्त हाजिर हूँ फिर एक महत्वपूर्ण जानकरे के साथ दोस्तों आज मैं आपको एक जबरचस्त और अद्बू चड़ी पुटी के बारे में बताऊंगा इस चड़ी पुटी का नाम है काको दुमबर पहले नजरमें इस व्रुक्स को देखने पर बिलकुल गुलर के समान लगता है लेकिन ये गुलर नहीं है इसके पत्र गुलर के पत्तों से कई ज़्यादा बड़े होते है इसके किसी भी साखा को तोड़ने पर गुलर और अन्जिर के समान ही दूद निकलता है इस पर जो फल लगते हैं ये भी जुंकों में गुलर के समान ही लगते हैं दोस्तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाए और और नोटिफिकेशन पर क्लिक करें जिससे हमारी हर ने वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचती रहें दोस्तो इस वुरुक्स का संस्कृत नाम काटोंदुबरी का काकोंदुबरी का मलयू मुलकरकरी और सीवत्र भेजश्य है हिंदी में कटगुलरिया, कटुमर, कटगुलर और कोनिया दुमबर से पहचानते है कहीं कहीं इसे दादुरी भी कहा जाता है असमिया भासा में इसे कोसका दुमर कहा जाता है गुजराती में इसे जंगली अंजिर कहते है तमिल में पयट्टी और सुनाट्टी से जानते है जबके नेपाले में खसेडों कहते है इस व्रुक्स का अंग्रीजी नाम वाइल्ड फीग और विग्यानिक नाम पायकस हिस्पीडा है दोस्तों कट्वुमर का व्रुक्स लगबक सारे भारत वर्स में नदियों के किनारों पर परनपाती सदा हरितवनों में पाया जाता है इस व्रुक्स की विशेष्टा है कि ये जब पुराना हो जाता है तब इसकी चाल गांटदार हो जाती है दोस्तो ये व्रुक्स अथी सिग्र बढ़ जाता है, दोसे तिन सालों में इस पर फल लगने सुरू हो जाते हैं, इसके पत्र बिल्कुल गुलर के पत्रों के समान दिखाए देता है, लेकिन गुलर के पत्रों से कहीं जादा बड़े होते हैं, ये 10 से 30 सेंटिमेटर लंबे औ और 5 सेंटिमेटर चोड़े होते हैं, दोस्तो कटूंबर की भी कहीं प्रजातिया पाई जाती हैं, आयरवद के अनुसार इस रुक्स के गुनों की हम बात करें, तो ये स्वाद में थोड़ा तीखा कसेला, कटू, सितल प्रकुलती का पचने में हलका और रुक्स होता है, य इसके पत्र स्वास और खांसी को मिटाते हैं, तो दोस्तो आये जानते हैं कि अवसतकारिया में इस चड़ी बुटी का उप्योगम किस प्रकार से कर सकते हैं, जिन लोगों के बाल जड़ रहे हो, गंजापन आ गया हो, तो ऐसे में ये व्रुक्स आपके लिए बहुत से दोले, ये प्रयोग लगादार 15 से 20 दिनों तक करते रहे, इस प्रयोग को लगादार करने से बालों का जड़ना बिल्कुल बंद हो जाता है, और नए बाल आने लगते हैं, दोस्तो ये घांसी और स्वास में भी बहुत लाब करी होता है, दोस्तो इसके कोमल और ताज्य पत्तो को 1-2 ग्राम की मातर में लेकर पिसलिचे, फिर इसमें गाय का सुद्ध 200 मिली की मातर में दूद मिलाए, फिर पका कर उसमें 500 मिली ग्राम पीपली का चुल मिलाए और पी जाए, दोस्तो इस प्रयोग को कुछ दिनों तक करने से सास फूलने की बिमारी दूर होती है और खांसी सिग्र मिट जाती है दोस्तो इसके फलो को तोड़ने पर दूध निकलता है इस दूध को एक से दो बुंद की मात्रा में बतासी में डाल कर खाने से अतिसार याने दस्त बंद हो जाता है दोस्तो जो लोग अर्स और बवासिर में मस्य से पीड़ी थे बवासिर में खुन आना बंद हो जाता है दोस्तो ये यकृत के लिए भी बेहत फाइदेमन होता है इसके फलो का रस निकाल कर पांच मिली की मात्रा में रोजाना सिवन करने से यकृत सबंदित सारी बीमारिया दूर हो जाती है और यकृत मजबुत बनता है यही नहीं दोस्तो ये कामला को भी मिटाता है इसके लिए इस रुक्स के मूल का क्वात बनाए और तस से पंद्रा मिली के मात्रा में कुछ दिनों तक लगादार पिलाए इससे पांडू और कामला रोग नश्टक हो जाता है दोस्तो ये स्त्रियों के लिए भी अधिक पायदे मन होता है इसके दो से चार ग्राम फलों की चुन के साथ सहद और सरक्रा मिला कर पिने से प्रदर रोग नश्टक हो जाता है दोस्तो ये तोचारोगों में भी अधिक पायदे मन होता है इसके पल या इसकी किसी भी साका को तोड़ने पर जो दूद निकलता है इसको प्रभावित स्थान पर लगाने से डाद, खुजली, अर्ष, सुजन और कंडू जैसी बीमारिया मिटती है और इसका लेप करने से सिर्का तर्थ भी दूर हो जाता है तो दोस्तों ये थी आज की महत्व पूर्ण जानकारे, वीडियो पसंद आने पर लाइक करे, सेर करे और चैनल को सब्सक्राब जरूर करे, मिलते हैं अगली वीडियो में फिर एक नई जानकारे के साथ